Hi, ZKTeco India official YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा easy TimePro 9.0.7 software हम कहां से डाउनलोड करते हैं, कैसे install करते हैं और कैसे license को एक्टिवेट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हमें क्रोम ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हम हमारे ZKTeco के official website www.zkteco.in को ओपन कर लेंगे। फिर हम रजिस्टर पर जाएंगे। रजिस्टर में हमें अपना name, password, phone number, email ID तथा ईमेल आईडी को वेरीफाई कर लेना है इत्यादि सभी ऑप्शन फिल कर कर हम एग्री को सेलेक्ट कर लेंगे। Then register पर क्लिक करेंगे। सक्सेसफुल रजिस्टर होने के बाद हमें लॉगिन पेज पर जाना है। लॉगिन पेज पे हमें ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना है जो हम रजिस्टर करते समय डाले थे। अगेन एग्री पर सेलेक्ट करके हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे। सक्सेसफुल लॉगिन होने के बाद हमें सर्च ऑप्शन पर आना है। सर्च ऑप्शन में हमें easy TimePro सर्च कर लेना है। Then easy TimePro पर क्लिक करेंगे। फिर से स्क्रॉल डाउन करेंगे। विंडोज़ के लिए हमें easy TimePro 9.0.7 Windows 64 bit जो कि 287.87 MB size का जिप फाइल है उसे डाउनलोड कर लेंगे। अगर कोई लिनक्स OS use कर रहा है तो वह easy TimePro 9.0.7 Linux x64 bit जो कि 55.62 MB size का जिप फाइल है उसे डाउनलोड कर लेगा। साथ ही साथ आपको नीचे यूज़र मैनुअल भी मिल जाएगा, आप इसे भी डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। इसमें easy TimePro के बारे में एक्सप्लेन किया गया है। ओके, मेरा डाउनलोड हो चुका है। सो अपने डाउनलोड फोल्डर पे आते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं मेरा software प्रॉपर डाउनलोड हो चुका है। अब हमें इसे एक्सट्रैक्ट करना है। उसके लिए हम राइट क्लिक करेंगे, then extract to easy TimePro पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा एक्सट्रैक्शन डन हो चुका है। Then हमें एक्सट्रैक्ट हुए फाइल को ओपन करना है, सेटअप पर जाना है, राइट क्लिक करना है और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करना है। फिर हम यस पर क्लिक करेंगे, अभी एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे और install पर। आप देख सकते हैं कि हमारा Installation process स्टार्ट हो चुका है। So easy TimePro 9.0.7 web based software है। वेब बेस्ड software का मतलब हम जिस पीसी में इस software को install कर रहे हैं उस पीसी का आईपी और पोर्ट नंबर के थ्रू हम सेम नेटवर्क में डिफरेंट पीसी पर भी हम ओपन कर सकते हैं। अगर आप डिफरेंट नेटवर्क में ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको पब्लिक आईपी कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। और हम यह software यूज़ करने के लिए minimum system configuration window 8 and above and minimum 8 GB RAM 64 bit OS होना चाहिए। यह software 4 type of database को सपोर्ट करता है जो कि Postgre SQL, MS SQL, Oracle, MySQL है। पोस्टग्रे SQL इसका डिफ़ॉल्ट डेटाबेस है। इसमें time attendance device, visual light device, standalone device and green level device को कनेक्ट करके रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं। सिंपल एक्सेस पर्पस के लिए भी यूज कर सकते हैं। यह एक पुश software है। पुश software का मतलब कि जैसे ही हम डिवाइस को software से कनेक्ट करेंगे, डिवाइस का सभी डेटा सिंक होकर ऑटोमेटिक software में आ जाएगा। मैनुअली उसे सिंक करना कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें हम devices like M B three sixty, M B thirty, F eighteen, F nineteen, mini S E, mini S E plus, G three, G three pro इत्यादि डिवाइस हम कनेक्ट कर सकते हैं। आप अपने डेस्कटॉप पर देख सकते हैं ये प्रॉपर install हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर हम डन पर क्लिक करेंगे।
install होने के साथ साथ इसमें easy TimePro service console open होके आता है। अगर नहीं ओपन हो रहा है तो आप यहाँ से शॉर्टकट में भी ओपन कर सकते हैं और या फिर आप यहाँ पे डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हैं easy TimePro service. Okay, इसमें थ्री ऑप्शन होते हैं, सर्विस, डेटाबेस, सिस्टम। सर्विस में आप देख सकते हैं एट जीरो जो कि हमारा पोर्ट नंबर है, आप इसे चेंज भी कर सकते हैं। ओके, साथ ही साथ आप एच टी टी पी एस भी यूज़ कर सकते हैं, उसके लिए आपको एस एस एल सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। ओके, अभी मैं आपको चेंज करके दिखाता हूँ। एट ज़ीरो एट ज़ीरो मैंने कर दिया। अब चेक पोर्ट, आप यहाँ मैसेज देख सकते हैं कि आपका पोर्ट ओके वैलिड है। साथ ही साथ आपको ऊपर दिखाता है कि आपके सर्विसेज प्रॉपर रन हो रहे हैं कि नहीं, जिसमें प्रॉक्सी, कैच, अपाचे सर्वर आप यहाँ देख सकते हैं। ओके, फिर आप डेटाबेस में जाइए। डेटाबेस में आप देख सकते हैं कि अभी मेरा डिफ़ॉल्ट डेटाबेस है पोस्टग्रे। अगर कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ कर रहा है और उसके साथ उसका डेटाबेस इंटीग्रेट करना चाहता है तो आप यहाँ पे माई S Q L, S Q L, Oracle भी आप चूज़ कर सकते हैं। ओके, हम सर्विसेज स्टार्ट कर सकते हैं, इधर रीस्टार्ट भी कर सकते हैं हम। आप सिस्टम में चेक कर सकते हैं, आप यहाँ देख सकते हैं फ्री स्पेसेस, आपका license कौन सा है, वर्जन कौन सा है, आप यहाँ देख सकते हैं। ओके, हम इसे मिनिमाइज़ करते हैं, software को ओपन करते हैं। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं Admin Login, एम्प्लॉय लॉगिन दिया हुआ है। Admin Login में आप डिफ़ॉल्ट इसका एडमिन यूज़र नेम और पासवर्ड है एडमिन एडमिन स्मॉल लेटर में। Okay, admin admin. Employee login में आपको एम्प्लॉय आईडी और पासवर्ड जो कि डिफ़ॉल्ट है one two three four five six आप डाल के लॉगिन कर सकते हैं। ठीक है, अभी हम आपको दिखा रहे हैं कि license कैसे एक्टिवेट करते हैं। उसके लिए हम नीचे अबाउट पर आएंगे। अबाउट में आप देख सकते हैं कि इन ट्रायल पीरियड में हम दो डिवाइस और थाउजेंड एम्प्लॉय को मैनेज कर सकते हैं। साथ ही साथ 500 मोबाइल ऐप यूज़र्स को, 500 व्हाट्सअप यूज़र को मैनेज कर सकते हैं, जो कि थ्री मंथ के लिए वैलिड होता है ट्रायल पीरियड। उसके बाद हम license ऑपरेशन में आएंगे। यहाँ पर टू वे है license एक्टिवेट करने का, online license activation, offline license activation. दोनों license Activation का आपको आपका डीलर ही प्रोवाइड करेगा। ओके, सो अभी मैं ऑनलाइन license एक्टिवेट करता हूँ। देखिए ऑथेंटिकेशन में आप अपना यूज़र नेम एडमिन और पासवर्ड भी एडमिन डालेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं। Then confirm पे क्लिक करेंगे। ठीक है, फिर license Code जो आपको डीलर प्रोवाइड किया रहेगा वो license Code यहाँ डालना है। तो मेरे पास license है तो हम इसे कॉपी करेंगे। ओके, फिर हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे एक्टिव। आप देख सकते हैं सक्सेसफुल एक्टिवेट हो चुका है। ओके, आप फिर से ओपन करेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं ten device, five thousand employee, one thousand mobile user, one thousand WhatsApp user के लिए मैंने license लिया था जो कि एक्टिवेट हो चुका है। अगर आपको ऑफलाइन एक्टिवेट करना है तो उसके लिए आपको कंप्यूटर यूनिक कोड को कॉपी करके इस यूपीके फाइल को अपने डीलर को भेजना है और वो फिर आपको license कोड प्रोवाइड करेंगे। सेम process इसमें भी आपको फॉलो करना है। ऑफलाइन Activation पर क्लिक करेंगे, user name password admin admin डालेंगे, फिर कंफर्म पे क्लिक करेंगे, फिर आपके डीलर के थ्रू प्राप्त हुआ जो license कोड रहेगा उसे आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे, एक्टिव पर क्लिक करेंगे, आपका license एक्टिवेट हो जाएगा। ओके, आज के इस video में बस इतना ही। अगली video में आपको बताऊंगा कि इसमें कौन-कौन से मॉड्यूल हैं, कैसे डिवाइस कनेक्ट करते हैं, सभी चीज़। ओके, अगर आपको कोई भी इशू हो तो आप हमारे zero eight zero six eight two eight one three four two जो कि टोल फ्री नंबर है, आप इस पर कॉल करके हेल्प ले सकते हैं। ओके, प्लीज़ हमारे video को लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube channel ZKTeco India को सब्सक्राइब करें। Thank you.